सिर्फ एक गिलास रोज़ाना इस जूस को पी लो। कितनी भी कमज़ोरी रहती है, थकान रहती है, शरीर में गर्मी हो गई है या फिर खून की कमी हो गई है, वो भी आपकी पूरी हो जाएगी। मोटापा बढ़ गया है, धीरे धीरे मोटापा भी कम हो जाएगा और ये जूस आपको सौ से ज़्यादा बीमारियों से बचाएगा। इसमें इतनी सारी चीज़ें हमने डाली हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा, geetakinnu recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, दूसरों के साथ शेयर करिएगा और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे मैंने ले लिए हैं दो खीरे। खीरे सभी जानते हैं गर्मियों में कितना खीरा खाया जाता है। सलाद जो होता है मोटापे को कम करता है, शरीर में पानी की कमी हो गई उसे दूर करता है और ऐसी बहुत सारी बीमारियों से हमें बचाता है। तो डॉक्टर भी कहते हैं सलाद को अपने डाइट में शामिल करिए, इससे आपकी कब्ज़ की जो शिकायत है वो भी दूर होती है, बहुत सारी अनगिनत बीमारियाँ इससे दूर होती हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो देसी खीरे लिए हैं। हमें क्या करना है, इसकी कड़वाहट निकालनी है ताकि हमारा जूस कड़वा ना हो। इस तरह से ऊपर से कट करेंगे, हल्का हल्का सा कट का निशान मारेंगे और गोल गोल घुमाएंगे। तो ये तो सभी जानते होंगे कि इसकी कड़वाहट हमें कैसे निकालनी होती है। बस इस तरह से घुमाते जाइए, घुमाते जाइए, साइड में आपको झाग दिखने लगेंगे, वो होती है खीरे की कड़वाहट। इस तरह से थोड़ा सा काट के निकाल देंगे। अब इसे छीलने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो छिलका होता है वो भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अक्सर हम लोग फेंक देते हैं, पर इस जूस में हमें छिलके का भी इस्तेमाल करना है और इस तरह से इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेना है। अगली चीज़ जो मैंने ली है वो है लौकी। और लौकी के फ़ायदे तो शायद सभी जानते होंगे कितना बढ़िया होता है, चाहे शुगर पेशेंट हो, चाहे हार्ट प्रॉब्लम हो, चाहे मोटापा हो, कोई भी बीमारी हो, सबके लिए लौकी का जूस जो होता है वो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और बाबा रामदेव को तो बहुत बार आपने सुना होगा कहते हुए कि लौकी का जूस पियो, आप सारी बीमारियों से आपको छुटकारा मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने आधा लौकी ले लिया है, इसे छील लिया है और इसे मैं छोटे-छोटे पीसेस में काट लेती हूँ। तो फ़िलहाल अभी तक हमने दो चीज़ें इसमें शामिल की हैं। तीसरी चीज़ जो मैं यहाँ पे शामिल करने वाली हूँ वो है चुकंदर। और चुकंदर सभी जानते हैं खून की कमी को दूर करता है। जितना ज़्यादा चुकंदर आप अपनी डाइट में शामिल करते हैं, आपकी खून की कमी की अगर दिक्कत है तो आपका वो कमी दूर हो जाएगी और खून भी आपका साफ़ करेगा, खून बनता नहीं है, खून बनने लगेगा। तो बहुत ही कमाल का काम करता है। और इसे हम सैलड में भी खाते हैं क्योंकि ये पेट को साफ़ करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो मैंने यहाँ पे बड़े साइज़ का चुकंदर था तो आधा ले लिया है, अगर छोटे साइज़ का आप ले रहे हैं तो एक पूरा ले सकते हैं। इस तरह से मोटा-मोटा छिलका इसका उतार लीजिए और इसका कलर आप देख सकते हैं, जितना इसका डार्क कलर आप रेड देख रहे हैं ना, ऐसे ही आपका भी खून बनने वाला है। जब इस जूस को आप लगातार पिएंगे आपकी खून की कमी बिल्कुल दूर हो जाएगी, कोई आयरन की गोलियां आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। इसे भी मैं छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेती हूँ। तो ये तीन चीज़ें अभी तक हो चुकी हैं। यहाँ पे ब्लेंडिंग जार लेंगे, जो बड़ा वाला ब्लेंडिंग जार होता है। अगर आपके पास जूसर है तो आप डायरेक्ट उसमें जूस निकाल सकते हैं, पर बहुत सारे लोगों के पास जूसर नहीं होगा, तो इसलिए मैं यहाँ पे आपको मिक्सी में निकाल के दिखा रही हूँ। ब्लेंडिंग जार में इस तीनों चीज़ें मैंने डाल दी हैं। अगली चीज़ जो गर्मियों में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है वो है पुदीना। पेट की कोई भी समस्या हो पुदीना दूर करता है। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा हरा धनिया लिया है। हरा धनिया मोटापे को कम करता है, थायराइड वालों के लिए बहुत ही अच्छा है। अगर थायराइड है आपको तो डेली सुबह सुबह हरे धनिए का जूस पीजिए, देखिए आपका कैसे थायराइड कंट्रोल में आता है। तो ये जो जूस है ना, ये बहुत सारी बीमारियों से आपको बचाएगा। यहाँ पे थोड़ा सा पानी मैंने इसके अंदर डाला और इसे एकदम बारीक ग्राइंड कर लिया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह का पेस्ट आपका तैयार हो जाएगा। क्योंकि हम इसे ऐसे डायरेक्ट तो पी नहीं पाएंगे, तो हमें क्या करना है, इसका जूस निकालना है। तो एक बड़ा सा बाउल मैंने ले लिया है, उसके ऊपर एक बारीक कपड़ा रखेंगे और ये पूरा पेस्ट हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके डाल देंगे और इस कपड़े से हम इसे निचोड़ लेंगे। आप देख सकते हैं कितना सारा जूस इसमें। तो यहाँ पे जब हम कपड़े से इसे निचोड़ते हैं तो बहुत सारा जूस अच्छे से निकलता है, बिल्कुल भी वेस्टेज नहीं होती। अगर छन्नी से छानेंगे तो उतना अच्छे से जूस भी नहीं निकलेगा, साथ ही पल्प भी आ जाता है जूस के अंदर। अगर आप पल्प समेत पी सकते हैं तो बिल्कुल पीजिए, और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, पेट के लिए बहुत ही अच्छा होता है। पर जो लोग नहीं पल्प के साथ पी सकते हैं वो इस तरह से इसे बारीक कपड़े से छानें और बहुत ही बढ़िया जूस निकलता है और बहुत ज़्यादा जूस निकलता है, जूस की वेस्टेज नहीं होती है। तो इस तरह से जितना भी पल्प है सबका मैं जूस निकाल लूँगी और आप देख सकते हैं कितना लाल जूस निकला है। पेट के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। मैंने आपको बहुत सारी बीमारियां गिनवा दी हैं जिसमें ये जूस बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है। Immunity booster जूस आप इसे कह सकते हैं, बहुत सारी बीमारियों से आपको बचाएगा। और ये जो आपका पल्प बच जाएगा इसे भी फेंकना नहीं है, इसे क्या करना है, अपने गमलों में डाल देना है। ये खाद का काम करेगा, आपके जो पौधे हैं वो और भी ज़्यादा ग्रो। अब इसके अंदर अगली चीज़ जो मैं डाल रही हूँ वो है काला नमक, हाफ टी स्पून टीस्पून के करीब। और काला नमक सभी जानते हैं डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। पेट की कोई भी समस्या है काला नमक यूज़ करिए, आपका पेट हमेशा सही रहेगा। अगली चीज़ जो मैं डाल रही हूँ वो है नींबू का रस। इसमें होता है भर भर के विटामिन सी, और अगर आप विटामिन सी का डेली इस्तेमाल करते हैं तो आपको बहुत सारी बीमारियों से निजात मिलेगा, क्योंकि विटामिन सी एक Immunity booster होता है, बहुत सारी बीमारियों से हमें बचाता है। तो एक पूरा नींबू का रस मैंने इसके अंदर डाल दिया है। अब इस जूस का जो टेस्ट है, बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कैसा होगा। बहुत ही कमाल का जूस लगता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। बच्चे हों, बड़े हो, बुज़ुर्ग हो, कोई भी इस जूस को पी सकता है। टेस्ट में कोई दिक्कत नहीं है, कोई ऐसी चीज़ हमने इसमें नहीं डाली है जिसका टेस्ट आपको नहीं पसंद आएगा। ये जूस बहुत ही बढ़िया है, इसे कैसे लेना है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। तो एक गिलास इस जूस को आप सुबह सुबह निहार मुँह, जिसे खाली पेट बोला जाता है, जब हम सो के उठते हैं उसके बाद फ्रेश होते हैं, फ्रेश होने के बाद इस जूस को आपको एक गिलास पीना है डेली और उसके बाद आधे घंटे का गैप आपको देना है। गैप के बाद आपको ब्रेकफास्ट करना है, उससे पहले ब्रेकफास्ट नहीं करना है, नहीं तो ये जूस अपना असर नहीं दिखाएगा। अब बहुत सारे लोगों के कमेंट होते हैं क्या इसे बाद में पिया जा सकता है? पी सकते हैं, पर ये ज़्यादा असरदार मॉर्निंग में होता है और इसे फ्रेश बनाकर ही पीना है, इसे स्टोर करके नहीं रखना है, नहीं तो इसके न्यूट्रिएंट्स ख़त्म हो जाते हैं। तो आप इस जूस को ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही कमाल का जूस है, न्यूट्रिएंट्स से भरपूर है, Immunity booster है, बहुत सारी बीमारियों से आपको बचाएगा और अगर इसे आप लगातार पूरी ज़िंदगी पीते हैं तो जल्दी बीमार नहीं पड़ेंगे। अगर आज का ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगता है, अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर करिएगा ताकि औरों का भी फ़ायदा हो। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। फिर मिलती हूँ इस तरह की और भी वीडियो।